Hello students, students today we will discuss about caste and politics. इस लेक्चर में हम कास्ट एंड पॉलिटिक्स की बात करेंगे। हम देखेंगे कि कास्ट और पॉलिटिक्स में आपस में क्या रिलेशन है, कि किस तरह से पॉलिटिक्स और कास्ट आपस में इंटर रिलेटेड है। अब देखो, हमने जेंडर पढ़ा, वहाँ हमने देखा कि जेंडर को हमने जब पॉलिटिक्स से जोड़ा तो it was largely positive. Gender as an issue अगर पॉलिटिकली हाईलाइट किया जाता है तो उसके पॉजिटिव रिजल्ट्स देखने को हम हमें मिलते हैं। उसी तरह से रिलीजन का भी हमने देखा कि रिलीजन को जब हमने इश्यू की तरह देखा और उसे हमने पॉलिटिक्स से जोड़ा तो it was largely negative. हमने कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स देखे, देखा कि किस प्रकार से कम्युनलिज्म बढ़ेगा, कम्युनलिज्म अगर बढ़ेगा तो वो कितनी परेशानी लेकर आएगा। अब हम कास्ट का देखेंगे कि कास्ट एज एन इशू देखेंगे और देखेंगे कि उसका पॉलिटिक्स से क्या रिलेशन है। तो जब आप कास्ट का इशू देखते हो, दोनों मिक्स रिजल्ट्स आएंगे, पॉजिटिव रिजल्ट भी होंगे और नेगेटिव रिजल्ट भी होंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कास्ट इनइक्वालिटीज की। कास्ट इनइक्वालिटीज की अगर हम बात करें, मतलब जाति के आधार पर लोगों के बीच जो भेदभाव होता है, तो it is specific to India only. Specific to India only से क्या मतलब है, जैसे रिलीजियस डिफरेंसेस की अगर हम बात करते हैं, धर्म के आधार पर जो डिफरेंसेस होते हैं तो वो इंग्लैंड में भी हमें देखने को मिलता था, आयरलैंड, नीदरलैंड, वर्ल्ड वाइड हमें देखने को मिलता था। जेंडर के बेसिस पर डिफरेंसेस की बात करें तो वो भी हमें वर्ल्ड वाइड देखने को मिला था। जब कास्ट की बात करते हैं तो कास्ट के बेसिस पे लोगों के बीच जो डिवीजन है, जो डिफरेंसेस हैं, it is unique and specific to India, India में ही देखने को मिलता है। और ये कास्ट सिस्टम आया कैसे? इनिशियली क्या था, लोगों की कास्ट उनके ऑक्यूपेशन के हिसाब से डिफाइन होती थी, मतलब जो जो काम कर रहे हैं उसके हिसाब से उसकी कास्ट रहेगी। वर्ग जो है, वर्ग हुआ करते थे, जैसे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्रा, ये वर्ग होते थे। अब वो लोग जो काम करते थे, जैसे जो पूजा पाठ करने का काम करता था वो ब्राह्मण हो गया। जो पहले ऑक्यूपेशन के बेसिस पे हमने क्या करा था कि कास्ट सिस्टम को सेट कर दिया था कि जो जैसा काम करेगा उसकी वैसी कास्ट होगी। लेकिन क्या होता चला गया, समय के साथ में बहुत रिजिड होते चला गया। अब क्या हुआ, अब लोगों की कास्ट लोगों के ऑक्यूपेशन से नहीं, बाय बर्थ देखी जाने लगी। मतलब किसी ने ब्राह्मण के घर में जन्म लिया, वो ब्राह्मण हो गया, चाहे वो काम कुछ भी करे। अब जब ऑक्यूपेशन के हिसाब से आप कास्ट को फिक्स करते चले गए, टैग लगाते चले गए, ये काम करते जो जो काम करते हैं ये इन्हीं कास्ट के लोग करेंगे। पहले काम के साथ ये चेंज हो जाता था, लेकिन जब ये रिजिड हो गया तो ये एक्सट्रीम फॉर्म में कास्ट सिस्टम बन के आया। एक्सट्रीम फॉर्म में जब ये कास्ट सिस्टम बन के आया तो इसके हेरिडिटेरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन होते चले गए। इसके चलते क्या हुआ, हेरिडिटेरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन होते चले गए। अब हेरिडिटेरी ऑक्यूपेशनल डिवीजन क्या है? जैसे मान लीजिए किसी एक इंसान के द्वारा जूते सिलने का काम होता है, तो क्या परसीव कर लेगी सोसाइटी कि उसके आने वाली जनरेशन क्या काम करेगी, यही काम करेगी। इसी तरह से चीजों को फिक्स कर दिया गया, तो इसके चलते बहुत सारी कास्ट बन गई और इन कास्ट से एक नेगेटिव इम्पैक्ट जो है निकल के आया कि हमारी सोसाइटी डिवाइड हो गई कास्ट के बेसिस पे। और कास्ट सिस्टम हमारी सोसाइटी में बहुत ही ज्यादा डीपली रूटेड है। अर्बन एरियाज में तो इतना देखने को नहीं मिलता, लेकिन रूरल एरियाज में अगर हम देखें तो सबसे पहली चीज जो आपसे पूछी जाएगी तो वो यही होगा कि आपकी कास्ट क्या है। कारण यही है कि कास्ट सिस्टम जो है वो बहुत ही ज्यादा डीपली रूटेड है। कास्ट सिस्टम के अंदर क्या होता है, इसके अंदर एक्सक्लूजन एंड डिस्क्रिमिनेशन होता था। किसका एक्सक्लूजन और discrimination? Against the outcast groups. Outcast group क्या है? कभी एक समय पे जिनका ऑक्यूपेशन क्या था, जैसे जो शूद्राज थे वो साफ सफाई का काम करते थे, उन लोगों की आउटकास्ट ग्रुप जो है उन्हीं लोगों को कहते थे। आउटकास्ट ग्रुप को क्या किया जाता है, एक्सक्लूड किया जाता था, डिस्क्रिमिनेट किया जाता था। उसका डिसएडवांटेज क्या निकल के आया कि ये ये लोग बहुत पीछे रह गए। उस समय जो सोसाइटी में आउटकास्ट ग्रुप थे वो पीछे रह गए। अब पीछे तो रह गए लेकिन उन्हें अपलिफ्ट भी तो करना है, तो उन्हें अपलिफ्ट कैसे किया जाए? तो सोशल रिफॉर्मर्स जो थे, सोशल रिफॉर्मर्स मतलब जो समाज में बदलाव लाने के लिए काम करते हैं, जैसे ज्योतिबा फूले थे, महात्मा गांधी थे, बी आर अंबेडकर थे, ऐसे बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स ने क्या करा, एक तरह से एक मुहिम छेड़ दी। किसके लिए? कि जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, जो डाउनट्रोडन्स थे, जो सोसाइटी के निचले तबके पे थे, उन लोगों को ऊपर कैसे लाया जाए, उनका अपलिफ्टमेंट कैसे किया जाए। उन लोगों के बेनिफिट के लिए, अपलिफ्टमेंट के लिए बहुत सारे मूवमेंट्स लाए, सोशल रिफॉर्म लाने की कोशिश करी और इसी कारण से इन्हें सोशल रिफॉर्मर्स भी कहा जाता है। तो सोशल रिफॉर्मर्स की मदद से हमने इन लोगों का अपलिफ्टमेंट किया, इन लोगों को ऊपर उठाने में मदद की। और हमारे दूसरे जो आउटकास्ट ग्रुप थे उन्हें सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के चलते भी बहुत ज्यादा रिलीफ मिला। अब कैसे सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के थ्रू रिलीफ मिला?
कैसे सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के थ्रू जो रिलीफ मिला, सोशो इकोनॉमिक चेंजेस क्या होती हैं, मतलब आपके सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में जो परिवर्तन आ रहे हैं, मतलब आपकी इकोनॉमी में जो बदलाव आ रहा है, आपकी सोसाइटी में जो बदलाव आ रहा है, तो उसे, उससे क्या होगा, जो कास्ट सिस्टम था वो बहुत ज्यादा धीरे धीरे कमजोर होता चला गया। जो कास्ट सिस्टम रूरल एरियाज में आज भी बहुत ज्यादा है, उसका कारण क्या है, वहां पे अभी उतना इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ ही नहीं है, उतना सोशल डेवलपमेंट हुआ ही नहीं है, तो उस कारण से कास्ट सिस्टम वहां पर रिजिड है। लेकिन जैसे जैसे ये चीजें बढ़ती चली जाएंगी, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट, तो अपने, अपने आप जो कास्ट सिस्टम है वो कमजोर हो जाएगा। जैसे अर्बनाइजेशन एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है, अर्बनाइजेशन क्या है, शहरीकरण, शहर बनते चले गए। रूरल एरियाज में क्या होता है, एक गांव है तो उस गांव में एक ही समाज के लोग जो है मिलके अधिकतर रहते हैं, दूसरे गांव में दूसरे समाज के लोग मिलके रहेंगे, तो वहां पे बहुत रिजिडिटी है। लेकिन अर्बन एरियाज में अब आप जहां पर रह रहे हैं, आपकी सोसाइटी में आप देखो कितनी अलग-अलग कास्ट के लोग रह रहे होंगे। जब आप सारे लोग साथ में रह रहे हैं तो वो आ, आपको अपना नेबर समझेंगे, एक दूसरे के सुख दुख में आप मदद करेंगे। जब अर्बनाइजेशन होगा तो उसके चलते कास्ट सिस्टम कमजोर होने लगेगा। तो अर्बनाइजेशन एक पहला कारण रहा जिसके चलते कास्ट सिस्टम कमजोर हुआ। उसके बाद आ गया लिटरेसी एंड एजुकेशन। जैसे जैसे इंसान पढ़ने लिखने लगता है, एजुकेशन की तरफ जाता है, तो कास्ट सिस्टम कमजोर होने लगा। फिर ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी, मतलब मान लीजिए जैसे आपके पेरेंट्स हैं, आपके पेरेंट्स टेलरिंग का काम करते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी आगे जाके टेलरिंग का ही काम करेंगे। हो सकता है कि आप डॉक्टर बन जाए, कलेक्टर बन जाएं। जो पहले हेरिडिटी ऑक्यूपेशनल होता था कि मेरे पिताजी ये काम करते हैं तो मैं भी यही काम करूंगा, मेरी आगे आने वाली जनरेशन भी यही काम करेगी, तो उस हेरिडिटी ऑक्यूपेशन को क्या किया गया है, खत्म किया गया है। हेरिडिटी ऑक्यूपेशन जैसे जैसे खत्म होगा तो कास्ट सिस्टम खत्म होता जाएगा। अब मान लीजिए कोई एक आउटकास्ट ग्रुप का इंसान जो है, एक डाउनट्रोडन सोसाइटी से आया हुआ इंसान, वो इंसान अगर एक बहुत अच्छी पोजीशन पे आ जाता है तो कौन उनकी अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेशन कर सकता है? कोई नहीं। क्यों? क्योंकि वो पावर में है, वो अपनी कैपेबिलिटीज के बेसिस पे आए हैं। तो ऑक्यूपेशनल मोबिलिटी के चलते क्या होता है, कास्ट सिस्टम जो था वो कमजोर हो गया। तो सोशो इकोनॉमिक चेंजेस के आने से क्या हुआ, कास्ट सिस्टम कमजोर होने लगा। गवर्नमेंट ने भी इस चीज के लिए बहुत ज्यादा प्रयास किए। गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए, गवर्नमेंट ने कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शंस देना स्टार्ट कर दिया, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन को बैन किया, कॉन्स्टिट्यूशनली लोगों को प्रोटेक्शन दिया जो लोग डिस्क्रिमिनेशन को फेस करते थे। तो इन सारे प्रयासों से कास्ट सिस्टम को हमने कमजोर कर दिया।
अब इसमें पॉलिटिक्स का भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन डालना कहाँ से आया? पॉलिटिक्स से। हमने देखा कि कास्ट सिस्टम में चेंज आया है, लेकिन क्या कास्ट सिस्टम पूरी तरह से खत्म हो गया है? नहीं, कास्ट सिस्टम अभी भी पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। जैसे जैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता चला गया तो कास्ट सिस्टम में भी चेंजेस आने लगे और प्रॉब्लम यही थी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो थी उसका फायदा किसने ज्यादा उठाया? जो उस समय पे अपर कास्ट के लोग थे। अब उस समय पे अपर कास्ट के लोग थे, उनके पास पावर थी, तो वो जल्दी जल्दी इकोनॉमिकली क्या होते चले गए, अपलिफ्ट होते चले गए। लेकिन जो डाउन ट्रोडन्स थे, जो आउटकास्ट ग्रुप के लोग थे, उन लोगों को आगे आने का मौका नहीं मिला। उन लोगों को जब आगे आने का मौका नहीं मिला तो इकोनॉमिकली अपने आप को अपलिफ्ट नहीं कर पाए, तो वो आज भी पीछे रह गए। अभी जैसे रिजर्वेशन के थ्रू बहुत सारे स्टेप्स जो हैं लिए गए, जहां पे दोनों सेक्शंस का अपलिफ्टमेंट हो रहा है, जो डाउन ट्रोडन्स है लोअर कास्ट का भी अपलिफ्टमेंट हो रहा है और अपर कास्ट का भी अपलिफ्टमेंट हो रहा है। नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे कास्ट इन पॉलिटिक्स की।